हेलो दोस्तों, welcome है आपका Veterinary Health चैनल के ऊपर। आज हम बात करेंगे एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जो प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है pregnent कैटल के लिए, मतलब जो गाभिन गायें हैं उसके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इस प्रोडक्ट का नाम है मेटाबोलाइट। मेटाबोलाइट बहुत ही ज़्यादा चलने वाला प्रोडक्ट है और इसके रिजल्ट की बात करें तो वो भी बहुत ही ज़्यादा है। बस आपको ये जानना है कि ये किन किन दिक्कतों में काम करता है और किस किस एनिमल को आप दे सकते हैं और ये एनिमल में किन किन जगहों पे हेल्प करता है, किन किन बीमारियों में हेल्प करता है और किन किन दिक्कतों को होने से बचाता है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस metabolite powder के बारे में। ये बिरबेक फार्मा का आता है, metabolite powder के नाम से मिल जाता है मार्केट में। और इसके ये इसका प्राइस की अगर बात करें तो ये पाँच सौ रुपये का एक बॉक्स आता है जिसके अंदर बीस पाउच होते हैं, ट्वेंटी पाउच। डोज की बात हम बाद में करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं इसके अंदर है क्या। ये एक nutritional supplement है जिसके अंदर भरपूर मात्रा में, ज़्यादा मात्रा में अच्छी हाई न्यूट्रिशन वैल्यू होती है, जिसके अंदर हाई न्यूट्रिशन होती है, हाई विटामिन्स होते हैं, हाई मिनरल्स होते हैं, जो कि pregnent एनिमल को बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी और ज़रूरी चाहिए होते हैं। अगर pregnent एनिमल को विटामिन्स और मिनरल्स भरपूर मात्रा में मिलते रहेंगे तो उनको ब्याने के बाद या ब्याने के समय कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं आती जो कॉमन दिक्कत गाय भैंसों में पाई जाती है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसको कब दिया जाता है। ये pregnent एनिमल को, गाय को, pregnent गाय को, pregnent भैंस को, गाभिन गाय भैंस को जब एक से डेढ़ महीना ब्याने में रह जाता है उस टाइम उसकी खुराक को मेंटेन करने के लिए उसको हाई nutrition supplement दिए जाते हैं। उनमें से एक ये supplement है जो कि pregnent एनिमल को एक से डेढ़ महीना जब ब्यानों को रह जाता है तो उस समय ये शुरू करवाया जाता है, जिससे कि उसके विटामिन्स मिनरल्स भरपूर मात्रा में पूरे रहें, जिससे कि ब्याने के बाद उनको ऐसी कॉमन जो मिस्टेक होती रहती हैं, जो कॉमन आप लक्षण देखते रहते हैं पशुओं के अंदर, मैं बताने लगा हूँ अभी, जैसे कि प्लेसेंटा जेर रह जाना, जेर रह जाती है पशुओं के अंदर, वो सबसे बड़ा रीज़न होता है पशु को भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, जिससे के बाद पशु की जेर रहने का सबसे बड़ा रीज़न बनता है। उसके बाद कीटोसिस की दिक्कत हो जाती है, ग्लूकोज लेवल कैल्शियम डाउन आ जाता है, पशु के अंदर एनर्जी नहीं रहती। दूध देने वाले पशु दूध तो देते हैं पर उनके अंदर हिम्मत नहीं होती, सहारा नहीं होता, एनर्जी नहीं होता, एनर्जी बैलेंस ही नहीं हो पाती। वो क्यों नहीं हो पाती? क्योंकि पशु को न्यूट्रिशन नहीं मिलता। एकदम न्यूट्रिशन, एकदम खुराक बढ़ाने से पशु की खुराक नहीं पूरी होती। इसलिए pregnent पशु की अगर आप अच्छी तरह गौर रखेंगे तो वो ब्याने के बाद आपकी भी गौर करेगा और आपको फ़ायदा ही देगा। तो इसलिए ऐसी कॉमन मिस्टेक जो जैसे प्लेसेंटा की जेर की दिक्कत आती है, कीटोसिस आता है, पशु के अंदर कैल्शियम की कमी आ जाती है, ग्लूकोज लेवल डाउन आ जाता है, ब्याने में पशु को बहुत दिक्कत आती है कि हमारे पास एक ऐसा पशु है जो हर बार ब्याने में बहुत दिक्कत देता है, बच्चा घूम जाता है या पशु से बच्चा ज़बरदस्ती निकालना पड़ता है अंदर से खींच के। तो ऐसी ऐसी कॉमन मिस्टेक इसलिए आती हैं कि पशु को आपकी अच्छी खुराक आप नहीं दे पा रहे हैं या खुराक के साथ साथ आपको अच्छा supplement नहीं दे पा रहे हैं, तो ऐसी कॉमन मिस्टेक होती रहती हैं जो automatically due to deficiency of vitamin and minerals की वजह से होती हैं। और उसके अलावा और क्या दिक्कत आती है, कई बार देखा होगा आपने डिलीवरी के बाद ही पशु को एकदम मस्टाइटिस हो जाता है। ये मस्टाइटिस से भी प्रिवेंशन में दिया जाता है। मस्टाइटिस थनैला रोग बचाने से पहले भी पशु को दिया जाता है, इससे थनैला रोग होने के चांस भी कम हो जाते हैं। इसके अलावा कई बार देखा होगा जैसे पहले ब्यांत में पशु के टीट्स बहुत छोटे होते हैं, तो टीट्स की ग्रोथ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा यूज़ होता है udder की ग्रोथ के लिए। udder की ग्रोथ के लिए सबसे ज़्यादा बिकने में हेल्पफुल है, बहुत ही ज़्यादा बिकता है, इसलिए अपने पशु को आप दे सकते हैं। जो ज़्यादा ही कमज़ोर पशु है उसको एक से डेढ़ महीना पहले शुरू करवा सकते हैं, और अगर पशु बिल्कुल स्वस्थ है, कोई दिक्कत नहीं है, तो भी आप अपने पशु को रेगुलर बेसिस में pregnent को हमेशा दे सकते हैं। अगर इसकी डोज की बात करें तो इसके अंदर ट्वेंटी पाउच हैं। एक पाउच पचास ग्राम का होता है, एक पाउच सुबह और एक पाउच शाम को, दो समय ये देना जरूरी होता है। अगर आप इसको डेली ऐड करके रखेंगे, डेली शुरू करवा के रखेंगे, तो जल्दी आपको 10 से 15-20 दिन के अंदर अंदर ही पशु के अंदर चेंजेस दिखने शुरू हो जाएंगे। उसके udder के अंदर, उसके टीट्स के अंदर आपको चेंजेस देखने शुरू हो जाएंगे, जिससे कि पता लगेगा कि हाँ, metabolite powder इतना इफेक्टिव और असर दिखा रहा है। आज की वीडियो के लिए इतना ही, आगे वीडियो में और बात करेंगे। Thank you so much from Veterinary Health. Video अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट करके जरूर बताना। Thank you so much from Veterinary Health.